नमस्कार प्रिय साथियों, स्वागत है आप सभी का Dr.Mukesh Pancholi के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। मैं आशा करता हूं कि आप सबकी पढ़ाई अच्छी चल रही होगी। चलिए आज का टॉपिक देख लेते हैं। फोटो इमेज से समझ में ही आ रही होगी कि आपको फोटो किस पे रहने वाला है ये। जी हाँ बिल्कुल, पराली पे आज टॉपिक लेने वाले हैं हम। किस पे लेने वाले हैं? पराली, या फिर इसको इंग्लिश में बोलते हैं stubble burning. Stubble stubble burning. देखिए ये हमेशा, ये हर साल न्यूज़ में रहेगा। ये ये इतना इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि हर साल, क्योंकि एनवायरनमेंट से संबंधित है एक तो, दूसरा हेल्थ से संबंधित है, और ये हर साल करंट में न्यूज़ में रहेगा। कब? जब जब ये एक तो दिवाली के बाद ये फायर क्रैकर्स का रहेगा और एक ये रबी सीजन स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है, इस टाइम पे रहेगा। और विंटर भी आने वाला है, विंटर स्टार्ट होने वाले हैं, विंटर सेशन स्टार्ट होने वाला है, सर्दियाँ चालू होने वाली है, ठीक है। ये तो ये हमेशा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा स्कूलों में, और इसको न्यूज़ में भी देखेंगे आप। दिल्ली में तो ये तक स्थिति हो गई कि दिल्ली में स्कूल्स को बंद कर दिया जाने की सिफारिश करी गई है। माइनिंग इंडस्ट्रीज इन पर तो बंद कर ही दिया है इनको टेम्परली, और साथ में स्कूलों को भी बंद करने की बात करी जा रही है। तो देख रहे हैं आप कितनी गंभीर स्थिति में पहुंच चुकी है वहाँ की हवा। इस पर मैंने एक वीडियो भी बनाया था और आपको एयर क्वालिटी इंडेक्स के बारे में बताया था कि दिल्ली की एयर पॉल्यूशन की क्या वजह है, मेजर पॉल्यूशन, एयर पॉल्यूशन की क्या वजह है और उससे संबंधित क्या समाधान हो सकते हैं, ठीक है। तो वो वीडियो नहीं देखा होगा तो आप प्लीज़ उस वीडियो को देख लीजिएगा, उसमें मैंने डिटेल में बात किया है एयर क्वालिटी इंडेक्स के बारे में। इसके ऊपर ये छः पैरामीटर्स होते हैं और उसमें ऑड पॉल्यूटेंट्स होते हैं और इसमें सी ओ टू नहीं होता, इसको सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड इसको निकालता है, ठीक है। तो हमको थोड़ी थोड़ी चीज़ों को जानकारी होनी चाहिए क्योंकि ये फ्रीक्वेंटली क्वेश्चंस है जो आर एस, आई एस और अदर पी सी एस एग्जाम्स में बनते रहते हैं, ठीक है। तो आपको पता होना चाहिए। इसके बाद आप आ, आज जो हम देखने वाले वो हम देखने वाले एक तो पराली के ऊपर देखेंगे कि पराली क्या चीज़ है, ठीक है। पराली के बाद इससे संबंधित, ठीक है, झूम कल्टीवेशन, एक आपने टर्म सुनी होगी झूम, झूम इसको शिफ्टिंग कल्टीवेशन भी बोलते हैं, झूम या फिर शिफ्टिंग कल्टीवेशन भी बोलते हैं, ठीक है। नॉर्थ ईस्ट में जाती है झूम। और फिर इससे संबंधित गवर्नमेंट ने क्या क्या इनिशिएटिव लिए हुए, गवर्नमेंट ने कोई एक्ट लिया हुआ है, कोई इनिशिएटिव लिए हुए, ठीक है। उसके अलावा क्यों किसान ये करता है, ठीक है, क्या किसान के पास और कोई रास्ता नहीं है, कोई और कोई विकल्प नहीं है, तो ये भी देखेंगे कि किसान की क्या मजबूरी है, ठीक है, किसान की क्या मजबूरी है जिसकी वजह से वो ये कर रहा है। और लास्ट में हम ये देखेंगे कि इसके सॉल्यूशन क्या हो सकता है, मतलब इसका समाधान क्या हो सकता है, समाधान क्या हो सकता है इसका, इससे संबंधित पराली से संबंधित समाधान क्या हो सकता है भाई। गवर्नमेंट किस तरीके से डीजे अलग अलग स्टेट्स में अलग अलग गवर्नमेंट है, ठीक है, दिल्ली की गवर्नमेंट, दिल्ली की गवर्नमेंट और पंजाब की गवर्नमेंट, हरियाणा की गवर्नमेंट किस तरीके से और सेंटर किस तरीके से साथ मिलके काम करेगा, तब इस समस्या को निपटाया जा सकता है। चलिए, तो आपको बेसिक आइडिया लगा होगा। अब चलते हैं इसमें आगे नेक्स्ट स्लाइड में।
न्यूज़ आर्टिकल क्या बोल रहा है, पंजाब में पराली जलाने का रिकॉर्ड और दिल्ली में एयर इमरजेंसी। एयर इमरजेंसी जैसी सिचुएशन हो गई है, स्कूलों को बंद करने की बात कर दी गई है, इतनी इतना मतलब वहाँ पे प्रदूषण है, नाकों में से खून जलन आने लगती है, ठीक है, जल्दी कुछ करो वरना घुट जाएगा दम। चलो करते हैं, बिल्कुल देखते हैं सरकार क्या क्या कदम उठा रही है। स्टबल बर्निंग का क्या मतलब है ये देख लेते हैं। Stubble burning refers to the practice of farmers setting fire to plant debris that remain in farms after harvest. जब कटिंग, जैसे मान लो इसकी कटाई हो गई, ठीक है, तो कटाई होने के बाद क्या है कि ये कटाई होने के बाद ये बच जाएगा नीचे का, ठीक है, ठूंठ ऐसे ये बच जाते हैं ना, इनको क्या करता है किसान, जला देता है, इनको क्या करता है, जला देता है, जला देता है, ठीक है। इसी तरीके का झूम कल्टीवेशन होता है नॉर्थ ईस्ट में, ये हमारा प्यारा भारत, ठीक है, ये इधर से थोड़ा सा इधर, ये नेपाल, ये, ये अपना ये रहा नॉर्थ ईस्ट, इस एरिया में होता है झूम कल्टीवेशन, ठीक है, झूम या शिफ्टिंग कल्टीवेशन, ठीक है। इसको अलग अलग स्टेट्स में अलग अलग नाम से जाना जाता है, वो क्वेश्चन भी आया हुआ है RAS के एग्जाम में, ठीक है, अलग अलग स्टेट्स में अलग अलग नाम से जाना जाता है, ठीक है, मिल्पा भी जाना, और अलग अलग देशों में भी जाना जाता है मिल्पा, ठीक है, फार्मिंग के अलग अलग नाम है, ठीक है। चलो स्टबल बर्निंग के बारे में आपको कुछ कुछ आइडिया लगा होगा कि जो भी किसान है उसको पराली को जो रिमेन्स होता है उसको जला देता है, उसको स्टबल बर्निंग कहते हैं, ठीक है। चलो तो वाई फार्मर्स, क्यों किसान की क्या मजबूरी है, why farmers resort to stubble burning, क्यों करता होगा, सोचिए क्यों करता होगा जी, बिल्कुल। एक तो ग्रीन रेवोल्यूशन, सबसे पहले बात करते हैं ग्रीन रेवोल्यूशन की। Green revolution, green revolution, green revolution से क्या हुआ, ठीक है, 1970 की बातें हैं ये, और एम एस स्वामीनाथन जी, जी जी एम एस स्वामीनाथन के द्वारा, स्वामीनाथन और ग्रीन रेवोल्यूशन ने क्या की थी, M S high yield variety seeds, production बढ़ा दिया था बहुत ज़्यादा, ठीक है, प्रोडक्शन को बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया था। तो प्रोडक्शन बढ़ाने के चक्कर में क्या हुआ कि प्रोडक्शन बढ़ाने के चक्कर में क्या हुआ कि बहुत सारा कल्टीवेशन मतलब एरिया जो है वो ज़्यादा आने लग गया, ठीक है, बहुत सारा एरिया कल्टीवेट होने लग गया। तो अब बहुत सारा होगा तो उसको सबसे सस्ता तरीका क्या है इसको कि इसको जला दिया जाए बचे हुए को, ठीक है, सबसे सस्ता तरीका क्या है कि इसको जला दिया जाए। दूसरा, दूसरा ये हो गया एक अपना ग्रीन रेवोल्यूशन की वजह से, ग्रीन रेवोल्यूशन की वजह से स्टबल बर्निंग हो रही है, ठीक है। दूसरा एक रीज़न ये कह सकते हैं कि आप मैकेनाइज्ड, मैकेनाइज्ड या मशीन, मैकेनाइज्ड या फिर मशीन बेस्ड, मशीन से कटिंग हो रही है, ठीक है, मशीन से कटिंग हो रही है तो क्या मशीन यहीं से यूं ही यहाँ यहाँ ही काट रही है, ठीक है, वो नीचे का कुछ पार्ट छोड़ देती है। तो इससे ही हम सोल्यूशन देख लेते हैं, कुछ ऐसी मशीन आए जो बिल्कुल जड़ से ही काट दे तो उसका सोल्यूशन हो सकता है। चलो ठीक है, तो ये सोल्यूशन क्या है, क्योंकि मशीन से मशीनों का यूज़ हो रहा है तो मशीनों की यूज़ की वजह से क्या है कि वो बच जाता है नीचे से। वो पहले के ज़माने में क्या होता था, हाथ से कटाई होती थी, तो बिल्कुल हाथ से कटाई होती थी तो क्या है बिल्कुल नीचे से जड़ से कटाई होती थी। और एक और रीज़न क्या मान सकते हैं हम, क्या देख सकते हैं इसमें, इकोनॉमिक, इकोनॉमिक रीज़न क्या देख सकते हैं कि भाई किसान को है ना खेत जल्दी जल्दी तैयार करना होता है, ठीक है, हाथ से काटने में तो क्या बहुत टाइम लग रहा है, ठीक है, हाथ से काटने में टाइम लग रहा है, तो अब किसान को क्या वहाँ पर हाई यील्ड वैरायटी सीड है ही, पानी है ही, हाई यील्ड वैरायटी मतलब जिसकी अच्छी पैदावार हो, ठीक है, अच्छी प्रोडक्टिविटी हो, तो हाई यील्ड वैरायटी सीड है ही उसके पास, अच्छी पैदावार है ही, तो वो क्या कर रहा है कि जल्दी जल्दी उसको है ना ज़्यादा से ज़्यादा क्रॉप्स उगाने एक साल में, पैसा ज़्यादा कमाना है इस तरीके से, ठीक है। तो वो क्या करेगा, ज़्यादा फसल करेगा, तो ज़्यादा फसल करेगा तो सबसे अच्छा टाइम क्या है कि दस बीस दिन का जो गैप मिला है बीच में, खरीफ की कटाई के बाद रबी की जो बुवाई जो सोइंग हो रही है उसमें जो गैप बचा है वो जल्दी से जल्दी कर सके, तो जल्दी से जल्दी उसको सॉइल को, उसको ग्राउंड को, उसको ग्राउंड को उसको तैयार करना पड़ेगा। ग्राउंड को क्या करना पड़ेगा, प्रिपेयर करना पड़ेगा, ग्राउंड को क्या तैयार करना पड़ेगा। तो वो क्या करता है, सबसे सही तरीका क्या है कि उसमें आग लगा देता है कि सारा जल जाएगा, ठीक है, तो ग्राउंड तैयार हो जाएगा, ठीक है। तो अब इससे संबंधित हम देखते हैं कि क्या स्टेप्स लिए गए गवर्नमेंट को। अब ये देख रहे होंगे आपकी किस तरीके से न्यूसेंस बन गई है। अब न्यूसेंस इस तरीके से और बन गई है, ये दिल्ली में सबसे ज़्यादा क्यों है, क्योंकि ये जो ये जो एरिया है ना, देखिए हवा हवा का डायरेक्शन इस तरीके से ही होता है। अब इस विंटर में वेस्टर्न डिस्टर्बेंस बोलते हैं ना जिसको, western western disturbance, western disturbance में भी और लंबा का भी टॉपिक बनाएंगे। पश्चिमी विक्षोभ बोलते हैं इसको, पश्चिमी पश्चिमी विक्षोभ, पश्चिमी विक्षोभ बोलते हैं इसको, ठीक है, पश्चिमी विक्षोभ बोलते हैं, वेस्टर्न डिस्टर्बेंस को बोलते हैं। ये हवाओं के डायरेक्शन इधर से इधर की तरफ है, इस वजह से इनमें ये क्या है सारा इकट्ठा हो जाता है यहाँ दिल्ली में, और ये इधर, ठीक है, ये रेंजेस माउंटेन रेंजेस आ रही है, तो दिल्ली क्या है फंस जाता है यहाँ पे, तो सारी हवा यहाँ इकट्ठी हो जाती है और ये घूम नहीं पाती, तो यहाँ क्या है एक बादल सा बन जाता है, क्लाउड्स का क्या बादल बन जाता है, और क्या सारी हवा, धूल, मिट्टी, डस्ट, इंडस्ट्रियलाइजेशन सब ये सब कुछ इकट्ठा होता है यहाँ पे दिल्ली में। तो अब क्या है कि दम घुटने लग जाएगा, ये हवाई क्रॉस सर्कुलेशन नहीं हो रहा ना, हवा का वेंटिलेशन ही नहीं हो रहा, हवा इधर से आ रही है और ये पंजाब यूपी की ये जितनी भी है, पंजाब यूपी नहीं पंजाब हरियाणा वाली, तो ये क्या सब दिल्ली में जा रही है, तो इस वजह से क्या है कि दिल्ली में ये समस्या बहुत ज़्यादा गंभीर हो जाती है, ठीक है। चलो, तो आपको समझ में आया होगा कि कितनी ज़्यादा गंभीर है ये समस्या। अगर आप वहाँ पे गए होंगे कभी दिल्ली में, इस टाइम पे जाएंगे तो आपको पता चलेगा कि वहाँ वाकई में नाक में से खून से भी आने लग जाते हैं, जलन महसूस होती है बहुत ज़्यादा। 2013 में पंजाब गवर्नमेंट इंपोज बैन, 2013 में पंजाब गवर्नमेंट ने इस पे बैन कर दिया था। किस पे बैन कर दिया था? स्टबल बर्निंग पे। स्टबल मतलब पराली पे पंजाब गवर्नमेंट ने 2013 पे बैन कर दिया था। तो इस तरीके का सवाल आया कि क्या बैंड है, बिल्कुल बैंड है। 2015 में क्या हुआ, national green tribunal NGT, NGT के बारे में भी आपको अलग से पता होना चाहिए, ठीक है, इसमें कितने मेंबर होते हैं, 2010 का बना हुआ है, स्टैट्यूटरी बॉडी है, ठीक है। ऐसे ही पढ़ने का ये तरीका होता है कि चीज़ों को लिंक करते हुए चलो। इम्पोज्ड अ बैन, जो जो चीज़ समझ में आ रही है उसके बारे में पढ़ लो। Imposed a ban on stubble burning इन इन राज्यों में एनजीटी ने बैन लगा दिया था। Stubble burning is an offence, और ये सेक्शन 108, ये याद करने की जरूरत है क्या नहीं, ये याद करने की जरूरत नहीं है, आईपीसी में इसमें ये है। और air prevention and control of pollution act 1981, तो 19 मैंने ये पहले भी पूछा है आपका, ये, ये कब का है, तो ये 1981 का एक्ट है, तो इसमें इसको कानूनी गैर कानूनी माना गया है, ऑफेंस माना गया है, ठीक है।
इसको माना गया। चलो इसके अलावा प्लान ऑफ एक्शन क्या है, अलग अलग सरकारों का प्लान ऑफ एक्शन देखते हैं। एक पूसा बायो डिकम्पोजर करके आया हुआ है, पूसा बायो डिकम्पोजर टेक्नोलॉजी आई हुई है। क्या है कि इसमें जैसे ही बच जाता है ना, ये इसी में मिल जाएगा बाद में, थोड़े टाइम में इसमें डिकम्पोज हो जाएगा। जैसे अपन ने पेड़ ये स्टबल काटा ना, ये नीचे का बच गया, ये इसी में मिट्टी में मिल जाएगा तो सही अच्छा काम हो जाएगा। फिर इसमें अलग अलग राज्यों ने अलग अलग योजनाएं लाई है, जैसे हरियाणा ने कि एक लाख एकड़ तक के फ्री को दे दे, फार्मर्स को फ्री में दे देंगे। ये दिल्ली में भी है, यूपी में भी इस तरीके का है, पंजाब में भी है, ठीक है। नॉन बास use of non basmati paddy straw as fodder. फिर क्या है कि बचा हुआ जो है ना इसको फॉडर मतलब जो पशुओं के लिए काम में आ जाए, फॉडर मतलब पशुओं के लिए काम में आ जाए, पशुओं का चारा, तो वो क्या है पशु खा जाएंगे उसको तो काम आ जाएगा, डबल यूज हो जाएगा। तो इस तरीके से पशु आहार फॉडर, पशु आहार इन कच्छ एंड गुजरात, पंजाब में ये और किया हुआ है। और use of stubble as biofuel, biofuel मतलब नेशनल बायोफ्यूल पॉलिसी, इसको क्या है कि थर्मल पावर में उसमें जलाने के काम, जलाने के ना काम में लेते हुए इसको इलेक्ट्रिसिटी के रूप में काम में लिया जाए। भाई इसको इकट्ठा करो और इसको बायो इथेनॉल या मिथेनॉल इकोनॉमी, बायो इथेनॉल या मिथेनॉल इकोनॉमी। तो आप देखो वीडियो केवल दस पंद्रह मिनट का है, लेकिन दस पंद्रह मिनट में और टॉपिक भी केवल एक है स्टबल बर्निंग, लेकिन स्टबल बर्निंग के अंदर इतने सारे सब टॉपिक्स आ गए हैं। सब टॉपिक्स कुछ नहीं होता, जब भी आप न्यूज़ को पढ़ो तो इसी तरीके से पढ़ा करो, ठीक है, ताकि आपको आइडिया लग जाए कि हमको क्या क्या चीज़ पढ़नी है और क्या क्या चीज़ छोड़नी है। और वो सब आइडिया कैसे लगता है प्रीवियस ईयर की क्वेश्चन से, जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो उसमें प्रीवियस ईयर की क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। चलो ये ये सरकार का डेटा है कि कौन कौन से सरकार किसमें कितना खर्च कर रही है, तो हमको ये ज़्यादा एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जानने की जरूरत नहीं है, बस हमको इतना पता है कि देखो लगभग तीन सौ इकतीस करोड़ रुपए सिर्फ इस पर खर्चा हो रहा है पंजाब सरकार द्वारा, एक सौ तिरानवे करोड़ हरियाणा सरकार द्वारा खर्चा हो रहा है। तो ये देखने की जरूरत है कि काफ़ी बड़ा अमाउंट इस पर खर्चा हो रहा है। तो आपको ये देखना है कि वाकई बहुत गंभीर समस्या है ये। एक तो एयर पोल्यूशन कर रहा है फेफड़ों में और लंग एयर हेल्थ में प्रॉब्लम कर रहा है, स्कूलों तक बंद होने की सिचुएशन आ गई है, नाक में जलन हो रही है। चलो ठीक है, ये सारी सिचुएशन हो रही है। ऊपर से ये जो पराली वेस्ट हो रहा है इसको बायो इथेनॉल या बायो मिथेनॉल इकोनॉमी में भी यूज़ कर सकते हैं हम। टेक्नोलॉजी में भी बात करी जाए तो ये हैप्पी सीडर और रोटावेटर, ये इस तरीके की टेक्नोलॉजी होती है कि ये नीचे से मतलब जमीन जड़ से जितना नीचे से नीचे हो सके उतना नीचे से नीचे इसको काट सके। तो ये हैप्पी सीडर्स होती है और रोटावेटर ये मशीन का नाम होता है, यानी कि टेक्नोलॉजी के माध्यम से भी हम इस्तेमाल टेक्नोलॉजी का यूज़ करें क्यों ना करें। एक इंडिपेंडेंट कमीशन, एक इंडिपेंडेंट आयोग बनाया जाए, इंडिपेंडेंट आयोग बनाया जाए। Recently Aditya Dubey versus Union of India, ये केस याद रखना है कि याद नहीं रखना, ये मेंस में कभी आए तो लिखते हो तो नंबर एक्स्ट्रा मिल जाते हैं, बाकी ये प्री वगैरह में या ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन नहीं बनता, ठीक है। एक परमानेंट कमीशन किसके अंडर में, air quality management was set up by the union government through an ordinance. Ordinance आपको पता होना चाहिए, अध्यादेश, अध्यादेश कौन से पॉलिटी का आर्टिकल है, एक सौ तेईस, ऐसे पॉलिटी को भी लिंक कर लो, सबको लिंक कर लो। It will replace the justice Madan B Lokur commission, ठीक है। तो पहले ये कमीशन आया था एयर क्वालिटी मैनेजमेंट का, ये आया था। चलो हम अब देख लेते हैं वे अहेड, ये सब तो हमने देख लिया, ये क्या क्या सॉल्यूशन हो सकते हैं ये आपने देख लिया। उसमें भी आपको और इनोवेटिव होना है, टेक्नोलॉजी की मदद लेनी है, साथ में टेक्नोलॉजी की मदद लेनी है।
टेक्नोलॉजी की मदद लेनी है, हैप्पी सीडर, रोटा वेक्टर करके, साथ में कोऑपरेट सभी सेंटर और स्टेट्स को आपस में, सेंटर और स्टेट को आपस में मिलकर राज्यों को यूपी, यूपी, दिल्ली, हरियाणा, इन सबको मिलकर आपस में काम करना है भाई। एक की समस्या नहीं है, पूरी की समस्या है, सबकी समस्या है ये। बट ये क्या दिल्ली में ज़्यादा क्यों हो रही है, क्योंकि हमने देख लिया कि हवा का बहाव इस तरफ है, ठीक है। तो इस तरीके के हायरिंग सेंटर्स लगाए जाए, किस तरीके से जो फार्मर्स को क्या क्या दे सके, जैसे हमको खाद वगैरह, खाद वगैरह वितरण होता है ना, फेयर प्राइस शॉप होती है, राशन वितरण होता है, उस तरीके से happy seeder, rotavator, paddy straw chopper, ये सब मशीनें अवेलेबल हो सके। पूसा डिकम्पोजर की बात हो ही गई है, पूसा डिकम्पोजर कि जो वो बच जाता है ना वो फिर उसमें ख़त्म ख़त्म वो उसमें मिल जाए, ठीक है। तो उससे क्या है कि सॉइल की फर्टिलिटी, सॉइल की फर्टिलिटी भी बढ़ जाएगी, सॉइल की उत्पादकता भी बढ़ जाएगी, ठीक है, सॉइल की फर्टिलिटी भी बढ़ जाएगी। तो आई होप सो आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। छोटा सा वीडियो है, लेकिन आप इसमें पॉलिटी, सोशल, इकोनॉमिकल, पॉलिटिकल सारे एंगल देख सकते हैं, ठीक है। पॉलिटिकल एंगल भी आ गया, ऑर्डिनेंस जैसा 123 भी आ गया है, उसके अलावा एनजीटी आया 2010 में, स्टैट्यूट प्रोविजन है, लीगल टर्म्स हमने देखा, लीगल प्रोविजंस भी है कि उसको बैन किया गया है, एनजीटी के द्वारा भी बैन किया गया है, किसान उसमें रेस्पेक्टिवली पंजाब ने भी बैन किया गया है। जोग्राफिकल एंगल भी देख लिया, क्योंकि वेस्टर्न डिस्टर्बेंस होते हैं, पश्चिमी विक्षोभ होते हैं, तो हवा उधर की तरफ आती है, ठीक है। एडियाबैटिक लैप्स रेट होती है, टेम्परेचर इन्वर्जन होता है, इस वजह से जो दिल्ली का जो एरिया है वहाँ पे ये ज़्यादा सीवियर कंडीशन हो जाती है। और इनोवेशन है, टेक्नोलॉजी का रोल है, क्योंकि टेक्नोलॉजी बढ़ रही है तो टेक्नोलॉजी से इस तरीके का यूज़ किया जाए। साथ में अलग अलग स्टेट्स में और अलग अलग इंटरनेशनल भी अलग अलग जगह इसका अलग अलग नाम है, ठीक है। चलो, तो इस तरीके से आपको ये पूरा एक ओवरव्यू मिला होगा। आई होप सो ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। जय हिंद, जय भारत, थैंक यू।